प्रकृति के एक साक्षात देव जिसे हम देख सकते हैं, जिन्हें हम महसूस कर सकते हैं और जिनकी कृपा परिलक्षित होते हुए हम हर रोज़ देखते हैं। उनकी आराधना का पर्व छठ महापर्व दौरा ले जाने के साथ शुरू होता है। मेरे बेटे ने दौरा को घाट पहुँचाया। घाट हमारे ऊपर ही था और हम सब भी तैयार होकर छत पर पहुँच गए। सूर्यदेव की छटा देखते ही बन रही थी। पानी में स्नान करके हम कुछ देर पानी में खड़े होकर सूर्यदेव की आराधना करते हैं और उनसे साक्षात अपने मन की बातों को कहते हैं। कुछ स्त्रियाँ तो घंटों पानी में रहकर सूर्य भगवान को नमस्कार करती हैं और उसके बाद हमारे हाथ में अक्षत, सिंदूर और हल्दी और आटे का लेप दिया जाता है। छठ आस्था का महापर्व है, जिसमें सभी लोग दिल खोल कर सम्मिलित होते हैं। स्त्रियाँ पूजा के छोटे मोटे काम करने में बहुत ही खुशी अनुभव करती हैं और चाहती हैं वो किसी न किसी रूप में पूजा में अवश्य सम्मिलित हो। फिर चाहे वो व्रती के हाथ में ऐपन और सिंदूर लगाना हो या व्रती के मांग को भरना हो, हम सिंदूर नाक से लेकर सर तक लगाते हैं। कहते हैं कि इससे पति की उम्र बढ़ती है और सुख और सौभाग्य बना रहता है। बच्चों में तो एक अलग ही उल्लास होता है। उनके लिए छठ का व्रत आस्था के साथ साथ खुशियों का पर्व भी होता है। और फिर धीरे धीरे हम दौरे को खोलकर सभी सूप सूर्यदेव की ओर लगाते हैं और छठी माता की पूजा करते हैं। और फिर आती है बारी अर्घ की। जब व्रती पाँच बार सूप को लेकर घूमती है और जल और दूध से बाकी सब लोग अर्घ देते हैं। इसे ये कहा जाता है कि हमने अपना सब कुछ सूर्यदेव को समर्पित किया और उनसे ये आशीर्वाद मांगा कि हम अपनी क्षमता के अनुसार आपकी आराधना और पूजन कर रहे हैं और आप हमें सुख, सौभाग्य का आशीर्वाद दीजिए। सूर्यदेव की महिमा अपरंपार है और वो साक्षात जब दर्शन देते हैं तो व्रतियों का उल्लास देखने लायक होता है।
तीन दिन के व्रत के बावजूद भी चेहरे पर एक सिकन तक नहीं होती, क्योंकि सूर्य भगवान की महिमा और छठी माई की महिमा बहुत ही अलग होती है। एक के बाद एक कई सूपों को व्रती अर्घ देती है, पाँच बार वो घूमती है। इसमें मौसमी सभी फल होते हैं, नारियल, घाघरा, शरीफा, सेब, केला, सिंघाड़ा फल और साथ में कुछ सब्जियाँ भी होती हैं, जैसे पत्ते वाली सब्जियाँ, मूली, गाजर, कोहड़ा, चना और कुछ ड्राई फ्रूट्स भी। आप जितना अच्छी तरह चाहें उतनी अच्छी तरह सूप को सजा सकते हैं। और लोग लगातार सूर्य की तरफ टकटकी लगाकर देखते हैं, क्योंकि हम शुरुआती तौर में डूबते हुए सूरज को प्रणाम करते हैं। पहला अर्घ डूबते हुए सूरज को ही जाता है। व्रतियाँ लगातार सूर्यदेव की तरफ निहारते हुए उनकी पूजन और अर्चना करती हैं और सभी लोग उल्लास के साथ इस पूजा में सम्मिलित होते हैं। भाव और प्रेम का जो रूप इस पूजा में देखने को मिलता है, वो शायद ही कहीं आपको देखने को मिले। और फिर आती है सुबह के अर्घ की बारी। सुबह हम चार बजे घाट पर पहुँच जाते हैं। वैसे तो अंधेरा काफ़ी होता है, परंतु जगमगाती लाइट और दियों के बीच यह अंधेरा पता नहीं चलता है। और उल्लास का तो कहना नहीं। और बच्चे अन्य दिनों में उठाइए तो शायद वो न उठे, पर इस दिन उठकर तैयार होकर सुबह सुबह छठ घाट पहुँच जाते हैं। उन्हें इस बात की खुशी होती है कि उन्हें महाप्रसाद ठेकुआ मिलेगा, ईख मिलेगा, शरीफा मिलेगा। और फिर व्रती पानी में रहकर सूर्यदेव के आने का आह्वान करती है और वो कहती है कि हर दिन तो आप बहुत जल्दी आ जाते हैं, परंतु आज जब तीन दिन से भूखा हुआ शरीर जल में आकर कांप रहा है और वो आपकी पूजा अर्चना कर रहा है और अब पूजा के संपन्न होने का समय हो रहा है, तो फिर आप आज जल्दी निकलिए। और जैसे ही हल्की सी लाली नज़र आती है, लोगों में उल्लास और खुशी हो जाती है। और फिर पान के पत्ते पर फूल रखकर धूप, चावल, एपन और सिंदूर लगा करके हम अर्घ की तैयारी करते हैं। और जिस तरह का अर्घ हमें शाम में दिया है, उस तरह का ही अर्घ हम सुबह भी देते हैं। और सभी लोग आकर के अर्घ देते हैं। पांच बार व्रतियाँ सूप लेकर घूमती हैं और सभी लोग आकर के लोटे में दूध और जल से अर्घ देते हैं। लोगों में तो होड़ आ जाती है कि मैं अर्घ दूँ, मैं अर्घ दूँ। अर्घ देने को ही सूर्य भगवान की आराधना का आधा फल पाने जैसा कहा जाता है। उसके बाद फिर हम करते हैं हवन की तैयारी। आम की लकड़ी, नारियल, धूप और सकील, इन सबसे हम अर्घ करते हैं और इसे व्रत का पूरा होना माना जाता है कि हमारा ये व्रत पूरा हुआ। छठी माई की अपरंपार कृपा से इतना कठिन व्रत आखिर सफल हुआ। और फिर स्त्रियाँ एक दूसरे को सिंदूर लगाती हैं और छठ व्रती से आशीर्वाद मांगती हैं और फिर वहाँ मौजूद सभी लोग सुबह सुबह सूर्य भगवान को जल अर्पण करते हैं, उनकी आरती करते हैं और सूर्य भगवान की आरती और प्रसाद ग्रहण करने के साथ।